Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे अमरूद की चटनी। अमरूद की चटनी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसे बनाना बहुत ही आसान है। ये बहुत ही कम चीज़ों से बनकर तैयार हो जाती है। सर्दियों के मौसम में आपको मार्केट में बहुत ही ताज़े अमरूद आसानी से मिल जाते हैं। आप भी इस चटनी को घर पर आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए अमरूद की चटनी बनाना शुरू करते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा। अमरूद की चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक हल्का सा पका हुआ अमरूद लिया है। 1.5 इंच के लगभग अदरक का टुकड़ा लिया है, इसे मैंने छील लिया है। 3 हरी मिर्च ली हैं और एक छोटी कटोरी हरे धनिए की पत्तियां ली हैं। इसे मैंने अच्छे से साफ करके मोटी डंडियां इसकी निकाल दी थी। अब हम अमरूद को कट करेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक अमरूद हल्का पका हुआ लिया है और आधा अमरूद मैं थोड़ा सा पका हुआ लूँगी, जिससे कि हमारी चटनी में हल्का सा मीठापन रहे, एकदम तीखी ना बने। तो मैंने यहाँ पर अमरूद को कट कर लिया है। अब हम इसके बीज को निकाल देंगे। तो मैं यहाँ पर चाकू की हेल्प से अमरूद के सारे बीज अलग कर दूंगी। तो मैंने यहाँ पर अमरूद के बीज को अलग कर दिया है। अब हम इसे एक कटोरी में अलग रख लेंगे। इसके बाद आप देख सकते हैं मैंने पका हुआ अमरूद लिया है। इसे मैं आधा ही लूँगी और इसे भी हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे और इसके बीज भी अलग कर देंगे। तो इस तरह से मैंने लगभग 1.5 अमरूद चटनी में इस्तेमाल किया है और इसे हम छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। तो यहाँ पर अमरूद की चटनी बनने के लिए एकदम तैयार है। आप चाहें तो चटनी बनाने के लिए सिलबट्टे का यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ पर ग्राइंडिंग जार में चटनी बनाकर दिखाऊंगी। तो मैंने यहाँ पे एक ग्राइंडिंग जार लिया है। इसमें हम सबसे पहले हरा धनिया ऐड करेंगे। इसके बाद मैं इसमें हरी मिर्च ऐड कर दूंगी। अब हम इसमें कटा हुआ अदरक ऐड करेंगे। अब मैं इसमें कटा हुआ अमरूद ऐड कर दूंगी। अमरूद ऐड करने के बाद अब हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। अब मैं इसमें आधा चम्मच काला नमक ऐड करूंगी। काले नमक से चटनी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब हम इसमें आधा छोटी चम्मच जीरा ऐड करेंगे। अब हम जार का ढक्कन बंद करके इसे ग्राइंड करेंगे।
तो मैंने यहाँ पर चटनी को ग्राइंड कर लिया है। आप देख सकते हैं अमरूद की चटनी बनकर एकदम तैयार है। अगर आपकी चटनी ऐसी नहीं बनती है तो आप इसमें हल्का सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। अब हम चटनी को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो मैं यहाँ इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लूँगी। अमरूद की चटनी सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप इसे पकौड़ी के साथ, रोटी के साथ, पूड़ी पराठे के साथ खा सकते हैं। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो आप भी मेरे इस तरीके से अमरूद की चटनी बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिएगा, चैनल पर न्यू है तो इसे Subscribe कीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।